मद्दान के प्रती लोगों को जागरू करने के उधिसे से सीनियस काइंटरी बाल स्कूल हमिरपूर के बच्चों ने गांधी चाप से लेकर भोटा चाप तक चापता रहली निकाली बच्चों ने हाथों में तक्तिया लेकर लोगों को जागरू करने का प्रयास किया इस अबसर पर बाल स्कूल हमिरपूर का पूरा स्टाफ मौजूद रहा स्कूली बच्चों ने लोगों को जाती धर्म से उपर उठ कर मद्दान करने के लिए प्रेरित किया मद्दान की प्रती लोगों को जागरू करने के उदिसे से सीनियस काइंट्री बाल स्कूल हमिरपूर की बच्चों ने गांधी चौक से लेकर भोटा चौक तक जागरूता रेली निकाली बच्चों ने हाथों में तक्तियां लेकर वर नारों की माध्यम से लोगों को जागरू करने का प्रयास किया इस अबसर पर बाल स्कूल का पुरस्टाफ भी मौजूत रहा स्कूली बच्चों ने लोगों को जाती धर्म से उपर उटकर मद्दान करने के लिए प्रेरित किया वहीं स्कूली बच्चों ने बताया कि आज गांधी चौक्स लेकर भोटा चौक तक रेली निकाली जिसमें लोगों को बताया गया कि वह अपनी पसंद के उमीदबार को अपना बोट दे सकते हैं उन्होंने कहा कि लोगों को जाती धर्म से उपर उटकर मद्दान करना चाहिए आज हमने लोगों को जागरूप करेंगे कि अपना बोट किसी को अपने मर्थे से डाल सकते हैं कि अपने के लिए एक वोट बहुत ही गीनती होता है लोगों को मैं बोट कर सकता है कई लोग ऐसा करते हैं कि अपने जाती और फिर्म के व्यक्ति को बोट रेता है इससे उपर उठकर कोई भी व्यक्ति अपनी मर्थे से किसी पर बोट आसको बोड़े होया जवान सभी करे मतना कि पार्टिस्पेशन के लिए जैसे कि भास सरकार में सुइब अभियान चलाया है उस अभियान के तहट हम पूरे स्कूल विद्यालियों में अलग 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 एक्टिविटीज करवा रही है सुइब अवेरनेस है कि सुइब का मतलब इस सिस्टेमेटिक वोटर्स एजुकेशन एड इलेक्टोरल पार्टिस्पेशन प्रोग्राम इस प्रोग्राम के तहट हम रैली निकाली ने से आज हमने उसे लेकर गांधी चौक तक हमने वहां पे जाके लोगों को अवेर किया ताकि वो अपना वोट डाले अपना कीमती वोट डाले और अच्छे प्रतिनी ही चुने बिना जाती है और किसी के बहकावि में ना आपके अपने मत का उचित प्रयोग करें और सही आदमी का चुनाब करें और यह जो हम अवेर्नेस कैंटेंग चलाया है हमें इसमें हमने पेंटिंग कॉम्पटेशन भी बच्चों से करवाया हमने एक संकल्प पत्र जो है वो हमने अपने SRC मेंबर से साइन करवाया अभी हम धीरे धीरे जो है बच्चों के सभी पैरेंस से भी साइन करवाईंगे उस संकल्प पत्र में यह है कि अपने वोट का जो है वो सही इस्तेमाल करना है विना जाती, रंग, भेद और किसी के बहकावी में ना आकर अपने वोट का सही स्थेमार करना है और इसमें हमने बच्चों को स्पीच की माध्यम से भी बच्चों को समचाया कि जैसे हमारा देश एक स्वतंतर देश है, एक डेमोकरिटी कंट्री है जिसमें लोग जनता द्वारा शाषन, जनता के लिए शाषन और जनता के लोगों के लिए शाषन मतलब लोग जो हैं, वो अपने प्रतिविधी चुनते है और हो सरकार चलाते हैं जाए बिधान सवा से रिठड हो चाहे बोग सवा से रिठर है और आपको पतरिए कि जैसे बच्ची, बच्ची तो हमारे स्माद का पर दिश्यान है बच्चों के तूह ही और अपने आप भी हम घर घर में जाके जोगों लोगों को इसके प्रती जो जो जागरु कर रहे हैं कि अपना किंती वोटर जो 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 डाले और तिमाचल जो हमारे भी धान सवर्चुनाप और भीजास सत्रा, उसको सफल बनाएं और सफल बनाने में हम सबका जबू सही होते हैं भन्जाबाद